हेलो एवरीवन, हम जो है अब logic कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, और इसको कंप्लीट करते हैं। तो सबसे इसमें पहली चीज़ आती है वो आती है statement की। Statement क्या होती है? वो statement को दूसरा नाम हम Proposition भी कहते हैं कि Proposition या statement क्या होती है, ठीक है। तो अगर आप Discrete mathematics की बुक लेना चाहते हैं तो आप बुक लेना ये वाली, देखना इसका कवर ये है और ये बाबूराम ऑथर की है। अमेजन से लेंगे तो फोर नाइन्टी की आएगी और अगर आप वैसे लेंगे मार्केट से तो ये फाइव एट्टी की आ रही है। ओके, तो अब स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है statement क्या होती है। सबसे पहले ये देखिए, a sentence which is either true और false but not both is taken as statement. इससे क्या मतलब है कि ऐसा एक statement, एक सेंटेंस है जो कि क्या हो, या तो पूरी तरह से सही हो या फिर पूरी तरह से गलत हो, लेकिन क्या हो, नोट बोथ, यानी कि ये नहीं है कि बीच में अटका हुआ हो कि या तो वो सही हो या फिर गलत हो, लेकिन दोनों ना होना चाहिए। ऐसे को हम क्या लेके चलते हैं, is taken as statement. तो देखिए एग्जाम्पल देखिए, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने लिखा हुआ है कि एप्पल is a fruit. अब यहाँ देखिए, हमें पूरी दुनिया को पता है कि एप्पल क्या है, फ्रूट है। तो यहाँ क्या है, हमें एक सही बात पता चल रही है कि हाँ जी एप्पल एक फ्रूट है। तो ये क्या हो गया, अपने ट्रू हो गई। अभी यहाँ देखिए कि कोई सेंटेंस जो कि या तो ट्रू हो या फिर फॉल्स हो, तो हमें पता चल गया ये एक ट्रू है। तो इसको हम क्या मानेंगे कि yes it is a statement. Okay, then second देखिए, दिल्ली इज इन चाइना, कि क्या दिल्ली चाइना में है? नहीं है। तो हमें ये पता है कि दिल्ली चाइना में नहीं है। तो क्या होगा कि सेंटेंस जो कि क्या हो, या तो सही हो या गलत हो, तो हमें पता चल गया कि ये सेंटेंस अपना क्या है, गलत है। तो इसे भी हम क्या मानेंगे कि ये statement है, ठीक है। अब थर्ड देखिए, थर्ड क्या है, women are more religious than man. क्या कह रहे हैं, लेकिन यहाँ देखिए जब थर्ड की बात करते हैं तो कुछ इंसान मानते हैं कि हाँ भाई वुमेन जो है वो ज़्यादा रिलीजियस होती हैं और मतलब कि मैन के मुकाबले, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो नहीं मानते, वो मानते हैं कि नहीं भाई मैन ज़्यादा रिलीजियस होते हैं वुमेन भी। तो क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है नोट ए statement, कि ये statement नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ना तो ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है ना ही हंड्रेड परसेंट फॉल्स है, यानी कि ना तो हमें ये पता कि ये statement सही है, क्योंकि किसी के हिसाब से ये चीज़ सही हो सकती है। अभी यहाँ देखिए मैं एक लाइव एग्जांपल देती हूँ, ये एक पेन है, ओके, मैं कह रही हूँ कि ये जो पेन है इस पेज के ऊपर रखा हुआ है। ओके, मेरी बात सुनना, आप कहोगे कि इस पेन के नीचे ये पेज रखा हुआ है, सही बात आपकी भी है, पेन के नीचे पेज रखा हुआ है, मेरी बात भी सही है कि पेज के ऊपर पेन रखा हुआ है, दोनों का लेकिन अपना जो है वो बताने का तरीका क्या हो गया, अलग अलग हो गया। तो क्या होगा, हर इंसान की अपनी अपनी एक ओपिनियन होती है। ओके, तो क्या हो रहा है कि हम ना तो ये कह सकते, अब आप ना तो मुझे गलत बता सकते कि मैं गलत हूँ, ना मैं आपको बता सकती कि आप गलत है, ठीक है। तो ऐसे सेंटेंस जो कि या तो ट्रू हो या फॉल्स हो तो उसको statement कह देंगे, लेकिन दोनों नहीं होने चाहिए, यानी कि हम एक जहाँ एक प्योर डिसीजन नहीं ले पाएंगे वहाँ क्या होगा कि वो statement नहीं कहलाएगी। अभी मैंने लिखा हुआ है कि statement को जनरली डिनोट करते हैं पी क्यू आर एक्सेट्रा, यानी कि स्मॉल लेटर से क्या करते हैं statement को बेटा जी डिनोट करते हैं, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल दे रखा है कि P such that two is a prime number. ये कैसे लिखा हुआ है देखिए कि अपने पास पी कोई statement है, तो पी को statement को हम कैसे लिखेंगे, स्मॉल लेटर से। किस प्रकार से है, सच डेट, और क्या statement है कि टू मेरा क्या हो है, एक प्राइम नंबर है। हम ट्रू फॉल्स कुछ नहीं देख रहे, लेकिन एक कंप्लीट statement पता चल गई कि ट्रू एक प्राइम नंबर। ये अपने पास एक statement है, डिनोट कैसे करते हैं, स्मॉल लेटर से, ठीक है। हमेशा कैसे डिनोट करते हैं, स्मॉल लेटर से। अभी देखिए अगर आपको कह दे कि P such that x plus y is equals to five, okay, तो यहाँ पे देखिए for all x y belongs to natural number. देखिए क्या ये statement है, हम देखिए अगर हम एक्स की वैल्यू कुछ वन, इसकी वैल्यू फोर रखते हैं तो, तो ये पेयर फाइव बन जाएगा। अगर टू रखते हैं, थ्री रखते तो, लेकिन क्या हमें एक्स वाई की वैल्यू फिक्स है कि हम यही रखें? हम मान लीजिए ये रख देते हैं तो क्या वो फाइव के इक्वल आएगा? नहीं आएगा। तो क्या हो रहा है ऐसे केस में एक्स और वाई की जहाँ वैल्यू ना गिवन हो तो हम ना तो ये कह सकते कि ये ट्रू है और ना हम ये कह सकते कि ये फॉल्स है। तो इसको हम क्या, क्या कंसिडर करेंगे कि ये नॉट अ statement, कि ये statement नहीं है। ओके, समझ में आ रहा है? ठीक है, अभी आगे बढ़ते हैं। क्या हो रहा है कि इसके ऊपर कुछ एक्सेप्शनल केस हैं, चार केस हैं कि क्या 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 केस हो तो उसको हम statement कंसीडर नहीं करते। ओके, तो सबसे पहले मैंने जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है sentence having sign of interrogation और sign of exclamation are not taken as statement. कि ऐसे सेंटेंस जिनके लास्ट में क्या आ जाए, या तो साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आ जाए या फिर साइन ऑफ इंटेरोगेशन आ जाए, तो उसको हम statement में कंसिडर नहीं करते। तो देखिए एग्जाम्पल भी दिया हुआ है कि how wonderful और इसके पीछे साइन आ गया एक्सक्लेमेशन का, तो हम इसे statement कंसिडर नहीं करेंगे। Have you ever see the Taj, Have you ever ever see the Taj, तो यहाँ इंटेरोगेशन का साइन आ गया, साइन ऑफ इंटेरोगेशन, तो हम इसे भी कंसीडर नहीं करेंगे। दूसरा कि sentence having variable time phrases, ऐसे सेंटेंस जिसमें वेरिएबल क्या है, टाइम फ्रेजेस आए, यानी कि टुडे, टुमारो और यस्टरडे एटसेट्रा, उनको भी हम क्या लेंगे, उनको भी हम statement कंसीडर नहीं करेंगे। कि ऐसी statement जिसमें क्या आ जाए, टुमारो, टुडे, यस्टरडे, यानी कि टाइम फ्रेजेस आ जाए, उसको statement नहीं लेंगे। Sentence having variable place phrases, जैसे टाइम था ऐसे ही प्लेस है कि जिसमें प्लेस फ्रेजेस आ जाएँगे उसे भी हम statement कंसीडर नहीं करेंगे। ये कुछ इसके एक्सेप्शनल केस है। ओके, अब यहाँ देखिए, सॉरी, क्या लिखा हुआ है, sentence having pronoun such as, sentence जिसमें प्रोनाउन आ जाए, जैसे कि एज है, as such as he, he आ जाए, सी आ जाए, दे आ जाए एटसेट्रा, उनको भी हम statement नहीं लेंगे। तो प्रोनाउन में मैं आपको थोड़ा बताना चाहूँगी कि प्रोनाउन से क्या मतलब है मेरा। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मैंने लिखा हुआ है कि he is a cricket player. अभी यहाँ देखिए कि वो एक क्रिकेट प्लेयर है, दुनिया भर के क्रिकेट प्लेयर है, हमें क्या पता कि किसकी बात कर रहे हैं। तो हम क्या होगा, ही प्रोनाउन आ गया, तो यहाँ हम क्या करेंगे, इस सेंटेंस को statement कंसीडर नहीं करेंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं कि अगर हमने दे दिया कि Virat Kohli is a cricket player, तो ये हमें पता है कि विराट कोहली अपना क्या है, क्रिकेट प्लेयर है। तो ऐसे में जब हमें कंप्लीट चीज़ पता हो कि हाँ जी ये ट्रू है या फॉल्स है, तो हम उसको क्या कर लेंगे, statement. तो ठीक है, प्रोनाउन में समझ आया होगा कि जब अननोन की बात कर रहे हैं तो डोंट नो, लेकिन हमें जब जो चीज़ पता है कि हाँ जी ये होती है तो उसको हम statement कंसिडर करेंगे। ठीक है, statement आई होप आपको क्लियर हुई होगी। उसके बाद statement के दो टाइप होते हैं, ये भी मैं इस video में कवर कराना चाहूँगी कि statement के दो टाइप कौन से हैं, एक सिंपल statement और एक compound statement. Simple statement which can't be broken down further. Simple का मतलब यही होता है कि जिसको हम ज़्यादा और ज़्यादा हम तोड़ नहीं सकते, जैसे कि पी सच डैट कि पी कोई statement है two plus four is equal to eight, हमें ये पता है कि ये चीज़ गलत है, टू प्लस फोर सिक्स होते हैं, लेकिन हमें तो सही गलत से कुछ लेना देना नहीं है, हमें पता है ये statement है। ओके, अब देखिए क्या इसको आप, आप सिंपली और कहीं ब्रोकन डाउन कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो ये क्या होगी सिंपल statement. जैसे कि और देख लीजिए example, Q such that apple is a fruit, तो ये ट्रू है, हमें पता है statement है, तो एप्पल अपना क्या है, फ्रूट है, तो ये इसको और ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते, तो simple statement. R two is a prime number, इसको भी सिंपल हम और फर्दर ब्रेक डाउन नहीं कर सकते, तो ये सिंपल statement. दूसरी तरफ आप चलोगे कंपाउंड statement क्या होती है, देखिए इसको दो तरीके से डेफिनेशन हो सकती है, हिंदी में लिखी है मैंने।
जो दो या दो से ज़्यादा statement से मिलकर बनती है, यानी कि कंपाउंड का मतलब कि दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात जितनी भी इकट्ठी कर दो, अगर इतनी statement से मिलकर बनी है तो कंपाउंड statement. या फिर दूसरी डेफिनेशन देना चाहें तो जिसको हम दो या दो से ज़्यादा statement में ब्रेक कर सके, कि इसको तो हम कहीं ब्रेक नहीं कर पा रहे थे, ये सिंपल statement हो गई, लेकिन ऐसी statement जिनको हम ब्रेक कर पाए तो उस उनको क्या कह देते हैं, कंपाउंड statement. जो आपको सही लगे, दोनों का मीनिंग तो सेम ही है, तो जो आपको सही लगे वो डेफिनेशन आप लिखना। अब देखिए जैसे एग्जांपल है, the sun is shining and it is cold. यहाँ देखना कि सन जो है शाइनिंग है, एक तो statement ये हो गई, एंड एंड से ये कनेक्ट कर दी, and it is cold, it is cold ये दूसरी statement हो गई। तो क्या हो रहा है, दो statement है और इनको किसी कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी यानी कि जो जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ एंड कनेक्टिविटी है, ठीक है। तो इसको दो statement को इनको इन्होंने जोड़ रखा है। तो वही होता है देखिए कि अब देखो या इसकी डेफिनेशन देखो, जो दो या दो से ज़्यादा statement से मिलकर बनती है, तो देखिए एक और दो, दो statement से मिलकर बनी है तो कंपाउंड statement, या फिर जिसको हम दो या दो से ज़्यादा statement में ब्रेक कर सके। अब ब्रेक कर देंगे, पी वाली को अलग ब्रेक कर देंगे, क्यू वाली को अलग ब्रेक कर देंगे, तो कंपाउंड statement की डेफिनेशन क्लियर हुई होगी आई होप। अभी देखिए अगला एग्जाम्पल है, एप्पल इज अ फ्रूट और दिल्ली इज इन चाइना, तो दो statement हो गई। अब की बार कनेक्टिविटी क्या है, और लगा दी। तो ये कनेक्टिविटी की नेक्स्ट video में बताऊंगी कनेक्टिविटी होती क्या है। तीन तरीके एंड और और दो कनेक्टिविटी होती है, साथ में एक negation भी चलता है, तो नेक्स्ट video में आएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए two plus eight greater than nine, एक ये statement हो गई, एंड ये कनेक्टिविटी हो गई, जोड़ने का काम कर रही है, and Ram is a tennis player, ये दूसरी statement हो गई। तो दो या दो से ज़्यादा से मिलके बनी है, या फिर इनको हम दो में ब्रेक डाउन कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये एक चीज़ क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट video में हम करेंगे कनेक्टिविटी, conjunction, disjunction क्या होते हैं, negation क्या होते हैं, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखना और कोरोना वायरस से बच के रहना। video पसंद आए तो शेयर करना, कमेंट करके बताना कैसी लगी। Best of luck.